पिश्ली किलास में आपने ये देखा था किस तरह से सेकंड एंगलो मैसूर वार में हदर अली का कतल होने के बाद टीपु सुल्तान ने मैसूर की बागडोर अपने हाथों में ले लिया और वो मैसूर का किंग बन गया और ब्रिटिश को मैसूर को उन्हें अपने कबजे में नहीं लेने दिया उसके बाद उस लड़ाई को वो जारी रखा और कहा जाता है कि फिर एक सुले के जरीए वो लड़ाई खत्म हुई उसमें किसी की हार और जीत नहीं हुई तिपु सुल्तान जब मैसूर की गड़ी पर बैठा तो उसने मैसूर में यतनी भी नशा वाली चीज़े थी यानि शराब टूबैको एटीसी पे पाबंदी लगा दी और उसने शादी वियाह में फुजूल खर्ची पे रोक लगा दिया साथी पीरी मुरीदी का जो सिलसिला था वो भी बंद कर दिया उसने जमिनदारों से जमीन लेकर किसानों को खेती करने के लिए दे दिया जिस से फसल अगर अच्छी होगी और लोगों को दो वक्त की रोटी मिलेगी और तब ही हम मजबूत होंगे और तब ही हम अंग्रेजों के खिलाफ लड़ सकेंगे टीपू सुल्तान बहुत ही साथगी पसंद बादशा था वो पढ़ा लिखा भी था बहुत सी लिट्रेचर को भी जानता था बादशा होने के बावजूद भी वो फर्ष पर दरी बिचा कर सोता था और अपनी हकूमत को वो खुदादार ममलिकत कहा करता था यानि खुदा की दी हुवी हकूमत कहता था टीपू सुल्तान को टाइगर आफ मैसूर के नाम से भी जाना जाता है यहां पे हमने कुछ पॉइंट लिख दिये हैं आप इसे नोट कर लेंगे ही वाज दा सन अफ हाइदर अली जो अभी हमने कल के वीडियो में ये पढ़ा था कि हाइदर अली का बेटा टीपू सुल्तान था और ही वाज नोन आइज दा टाइगर आफ मैसूर वो मैसूर का टाइगर के नाम से जाना जाता था और इसी का एक कोटेशन है कि शेर की एक दिन की जिन्दगी गीड़ के सौ साल की जिन्दगी से बेहतर है ये टीपू सुल्तान ने ही कहा था टीपू सुल्तान ने अपनी सल्तनत में तमाम हर मध़ब के लोगों को जगह दी और उचे उचे पोस्ट पे रखा और उसने अपने जमाने में मैसूर में जितने भी जरूरत की चीज़े थी सब के कर्श्रक्शन करवाए उसने मैसूर में बड़े बड़े इंड़स्ट्री चीज़ खुलवाए ताकि हर जरूरत की चीज़ वो मैसूर में बनवा सके उसने हर तरह के आमस्तायार करवाए और यहां तक कि उसने रॉकेट का इंवेंशन भी किया और उस रॉकेट का इस्तेमाल उसने बेटिश्ट के खिलाफ जंग में भी किया था टिपू सुल्तान ने पहले बार मैसूर में बैंक खुलवाए ताकि लोग बैंक में पैसा जमा करके रखेंगे तो देश की यानि मैसूर की खास्तोर से मैसूर की एकनोमिक कंडिशन अच्छी होगी और हमें बेटिश्ट से लड़ना है तो हमें हर हाल में श्रॉंग होना प खुशाल रियासत हो गई और अंग्रेज बेटिस यही कहा करते थे कि यह मैसूर है वो हिंदुस्तान की सबसे खुशाल रियासत है और यह जन्नक की मानिंद है और हर हाल में मुझे मैसूर चाहिए जब तक मैं टिपू सुल्तान को नहीं डिफीट दूँगा तब तब तक म मैं पूरे हिंदुस्तान पे हुकूमत करने का खाब नहीं देख सकता हूं लेकिन टिपू सुल्तान को कैसे हराया जाए जाए जाहर सी बात है कि हैदर अली के जमाने में उसने मराथों को तो अपने खेवर में करके हैदर अली के खिलाफ जंग में उन्हें शामिल कर लिया इसकी दो उसने देखा कि इतने से भी काम नहीं चलेगा हैदर अली के और कौब दुशमन है कहा जाता कि हैदराबाद के जो निजाम थे वो भी हैदर अली के दुश्मन थे तो बिटिश ने हैदराबाद के निजाम को भी अपने साथ मिला लिया और तीनों ने मिलकर मैसूर की तीसरी जंग छेड़ दी थार्ड अंगलो मैसूर वार 1792 में कहा जाता है कि 1789 में बेटिश ने थार्ड अंगलो मैसूर वार श्रू कर दिया ये लड़ाई बहुत दिनों तक चलती रही वैसे बेटिश जान भूश कर लड़ाई को किसी भी जंग को लंबा खीशते थे ताके वो यहां के लोगों को बिलकुल पस्त कर सकें क्योंकि यहां के लोग लड़ाई में शुरू में ही अपनी पूरी ताकत लगा देते थे जिसस शुरू में डिफेंस किया करते थे तो यही हुआ कहा जाता है कि यह जंग दो साल तक चली और दो साल तक चलने के बाद तीपु सुल्तान का कहा जाता है कि बहुत जादा नुखसान हुआ था तीपु सुल्तान ने देखा कि वो तीन बड़ी ताकते हैं और मैं यह जंग अ बिर्टिश से एग्रिमेंट कर लिया उसने 1792 में श्रीरंगा पत्नम साइन कर लिया और उसमें कहा जाता है कि टीपु सुल्तान को इस सुलह में अपनी आधी रियासत बिर्टिश को देनी पुरी थी उसने अपनी आधी रियासत बिर्टिश को दे दी पॉइंट यहां पे नोट किया हुआ है इसे आप नोट कर लिगी इन 1792 अपनी आधी रियासत बिर्टिश को दे दी अप चुके जीते जिन्दगी टीपु सुल्तान ने अपनी आधी रियासत बिर्टिश को दे दी थी तो जाहिर सी बात है कि यह बात उसके लिए इंतहाई तकलिफ दे थी लेकिन इसके लावा और कोई चारा नहीं था उसने यह सोचा था कि अभी हम फौड़ी तोर पे दे देते हैं फिर हम अपनी फौच को मजबूत करने के बाद फिर उन लोगों से अपनी यह रियासत को हम जीत लेंगे यही सोच कर उसने उस वक्त के सबसे दुनिया के सबसे पावर फुल कि फरांस के नेपॉलियन बोना पार्ट तक अपनी पहुच बनाई और उससे यह बात की कि तुम बेर्टिश के खिलाफ इस जंग में मेरा साथ दो क्योंके बेर्टिश को हमें हिंदुस्तान से हटाना है अब यह बात चल लही थी कि बेर्टिश को इसकी भनक लग गई और उन लोगों ने फिर से मराटू और निजामों को अपने फेवर में लेकर मैसूर की चौथी जंग शुरू कर दी और इस जंग में टिपू सुल्तान के दो कमांडर इन चीफ मिर्जा सादिक अली और मिर्जा गुलाम अली ने भी घरदारी की और वो भी अंग्रेजों से बेर्टिश मिल गए और उस मैसूर की चौथी लड़ाई में टिपू सुल्तान के जाहिर सी बात है के हार होने वाली थी और वो मारा जाने वाला था कि उससे पहले बेर्टिश की तरफ से एक फ्रांसेसी आफिसर ने कहा कि तुम अपनी जान बचा कर भाग जाओ मैं तुम्हें भागने का रास्ता देता हूं क्योंकि तुम अभी जंग में मारे जाओगे लेकिन टिपु सुल्तान ने कहा कि नहीं मैं बुदिलों की तरह जान बचा कर नहीं भागूंगा मैं जंग में लड़ता हुआ मर जाओंगा लेकिन मैं पीठ दिखा कर नहीं भागूंगा और वो बेर्टिश से खिलाफ जंग लड़ता हुआ शहीद हो गया लेकिन वो अप हिंडुस्तान हमारा है और इस हिंडुस्तान पे मुझे हुकूमत करने से कोई नहीं रोक सकता और बिर्टन की महरानी ने इस्ट इंडिया कंपनी पे पूरी दौलत की बारिश कर दी और फिर बेटिश ने ये एनाउंस किया कि हिंडुस्तान का कोई भी राइटर ना तो हैधर सुल्टान के बारे में लिखेगा क्योंकि आने वाली नसलों को ये पता नहीं चलना चाहिए कि दो ऐसे किंग हुए मैसूर के जिसने मिलकर बिर्टिश के खलाफ लड़ाई लड़ी उन्हें हराया भी ये आने वाली नसलों को नहीं पता चलना चाहिए तो जब तक के बारे में लिखा कि दो ऐसे किंग हुए जिसने बिर्टिश के खलाफ लड़ाई लड़ी और उन्हें हराया भी और अपने से 40 साल उन्होंने दुर रखा और मैसूर पे हुकूमत करने नहीं थी उम्मीद है कि टीपु सुल्तान पे ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा तो आप इसे लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को भी क्लिक करें और घर बैठे हर किलास की रेगुलर और कम्प्रिटिव कोचिंग का आनन्द उठाएं थैंक यू वेरी मुच